ढोकले का नाम सुनते ही हर किसी को मुँह में पानी आ जाता है, हर किसी की पसंद होती है ढोकला। बट मेरे बच्चों को सूजी का ढोकला ज़्यादा पसंद है, बेसन का थोड़ा कम, और मेरे हस्बैंड को बेसन का पसंद है। तो आज मैंने डिसाइड किया चलिए पहले बच्चों की पसंद का बनाते हैं सूजी का ढोकला, और फिर मैं बनाऊँगी नेक्स्ट टाइम बेसन का dhokla. Hello and welcome to my channel cooking in desi swag. आज आप एक बार सूजी का ढोकला बना के देखिए, आपके घर में सबको पसंद आएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। आप चाहे इस तरह भी बना सकते हो, आप चाहे तो इडली के भी स्टैंड में बना सकते हो। तो सबसे अच्छी बात यह है कि हर एज ग्रुप का इंसान इसे आराम से बना सकता है, आसानी से बना सकता है। इसमें कोई ट्रिक नहीं लगानी है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने दो कप सूजी ले ली है, तो करीबन ये 250 ग्राम होगी। मैं इसमें जो दही यूज़ करने जा रही हूँ वो दो दिन पुरानी दही है, हल्की सी खट्टी है, ज़्यादा नहीं। अगर आप फ्रेश दही यूज़ कर रहे हो तो आप डेढ़ कप डालिएगा। दो कप सूजी में एक कप मैंने खट्टी दही डाली है। खट्टी मीन्स दो तीन दिन पुरानी, नॉट खट्टी, ओके। तो फिर अगर आपकी एकदम फ्रेश एक दिन रात में आपने जमाई है तो आप डेढ़ कप डाल दीजिएगा, ठीक है। तो फिर इसको अच्छे से मिला लेना है, ज़्यादा नहीं इसको मिलाना है, बस हल्का सा दही, पानी और सूजी आपस में मिक्स हो जाए, बस उतना ही मिलाना है, इसे फेंटने वेटने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने इसमें वन टीस्पून फ्लैट करके हल्दी डाली है। नमक आपको स्वाद के अनुसार डालना है और आप देखिएगा आपकी हल्दी पे भी डिपेंड करता है, किसी किसी हल्दी का रंग काफ़ी अच्छा तुरंत निकल आता है, कभी-कभी हल्दी का रंग थोड़ा मतलब फीका रहता है, तो आप थोड़ी सी और डाल दीजिएगा। बट जब आप बनाओगे ना इसको, अपने आप इसका रंग बहुत खिल के आ जाएगा। आप अभी देख सकते हो इतना खिला हुआ रंग नहीं लग रहा है, बट जब मैं बनाई उसके बाद हल्दी का रंग निखर के आ गया। तो इसे मैंने ढक के रख दिया है 20 से 25 मिनट के लिए। अब 20-25 मिनट के बाद मैं फिर से निकाल लूंगी इसको। अब आप देख सकते हो ये सूजी का जो बैटर है ये थोड़ा सा गाढ़ा लगेगा आपको, यूज़ कर सकते हो, चाहे कुकिंग ऑयल जो भी यूज़ कर सकते हो आप, ठीक है। तो फिर मैंने इसमें गाढ़ा है तो मैं इसको एक अच्छी सी कंसिस्टेंसी दूंगी। आप अगर केक बनाते होगे तो आपको पता होगा कि कितनी कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए उसकी। बस फ्लोइंग कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, बिल्कुल बहुत ज़्यादा फ्लो नहीं होना चाहिए, ठीक ठाक होना चाहिए। तो अब बस मिला लेना है मुझे और कुछ भी नहीं। तो अब बस मिला लेना है मुझे और कुछ भी नहीं करना है। अब मुझे क्या करना है, मैंने इसको सेट कर लिया है, वाटर डाल के उसकी कंसिस्टेंसी बना ली है। अब दो कप में दो इनो का पाउच पड़ेगा, ठीक है। देखिए कप भी डिपेंड करता है, ये तो बेकिंग वाला कप है, जो नॉर्मल चाय वाला कप यूज़ करोगे आप तो फिर उसका मेजरमेंट अलग हो जाएगा। तो फिर उसके लिए आपने, आप दो कप के लिए आप एक पाउच इनो डालिएगा।
इनो डालने के बाद आपको हल्का सा ऊपर से पानी डालना है ताकि ये एक्टिव हो जाए। उसके बाद बस मिला देना है इसको, बस एक थोड़ा सा मिलाना है, ज़्यादा नहीं, और इसे साइड में दो मिनट रख दीजिए। फिर आप आप देखो कि अपने आप बहुत अच्छे से ये एक्टिवेट हो जाएगा। और तब तक मैं क्या करती हूँ, इसके जो टिन है जिसमें आपको बनाना है, आप कोई भी स्टील का बर्तन ले सकते हो, चाहे केक का अगर आपके पास आ, केक का भी टिन हो उस वो भी यूज़ कर सकते हो आप आराम से। ठीक है तो मैंने इसको क्या हुआ, अच्छे से इसको ग्रीस करना है ऑयल से, नहीं तो नीचे से चिपकने का थोड़ा चांस रहता है। तो एक तरफ़ जब तक मैं ग्रीस कर रही हूँ ना, मैंने एक तरफ़ कढ़ाई रख दी है उसको गर्म करने के लिए। जैसे कि हम केक में कैसे करते हैं, प्री हीट करते हैं, वैसे मैंने उसको पानी को गर्म करने के लिए रख दिया है। और ये अब मैं इसमें डाल दूँगी और इसको थोड़ा सा थपथपा दूँगी, टैप कर दूँगी। उसके बाद जो कढ़ाई में गर्म पानी है उसमें से डाल देना है। आप देखिए उबलते हुए पानी में मैं डाल रही हूँ। इससे ये फ़ायदा हुआ कि ये जो ढोकला है सूजी का पंद्रह मिनट में बन के तैयार हो जाएगा। और इसका बेकिंग प्रोसेस जो है, इसका स्टीमिंग प्रोसेस और तुरंत स्टार्ट हो जाएगा और ये जो इनो है ना अच्छे से एक्टिवेट है और अच्छे से इसका रिजल्ट अच्छा आएगा, इसीलिए मैं आपको बोल रही हूँ। तो मैंने पंद्रह मिनट के बाद आप देखिए मैंने चेक किया है, टूथपिक से एक बार आप चेक कर लीजिएगा, ऑलमोस्ट बन जाता है पंद्रह मिनट में, बीस मिनट भी लग सकता है बट इससे ज़्यादा नहीं। तो फिर आ, मैंने इसे निकाल लिया है। मैंने क्या किया है, पाँच मिनट के लिए उबलते हुए पानी में डाला था और उसके बाद मैंने दस से बारह मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे स्टीम किया है। ठीक है, पहले पाँच मिनट के लिए तो मैंने इसको हाई फ्लेम पे ही किया है, उसके बाद मैंने लो फ्लेम पे किया है दस मिनट से बारह मिनट के लिए। दो मिनट के बाद आप क्या कीजिएगा, साइड से नाइफ से आप इसको जो अलग कर लीजिएगा और उसके बाद इसको थोड़ा सा थपथपा के पाँच मिनट के बाद इसे टिन से अलग कर लीजिएगा, किसी प्लेट में ट्रांसफ़र कर लीजिएगा। अब आप देखिए बन गया है बहुत अच्छे से। अब मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ। और इसे कट तभी कीजिएगा जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए। गरम गरम में मैंने करने की कोशिश की तो वो टूट रहा था, आ, क्योंकि गरम गरम है ना, तो इसीलिए इसको हल्का सा ठंडा होने देंगे, उसके बाद इसे कट करेंगे। उसके बाद इसके ऊपर तड़का लगाएँगे। तड़का भी लगाने के लिए आपको खुला हुआ पैन लीजिएगा, ज़्यादा बेटर है। ठीक है ना, मैंने इसीलिए बड़ा सा पैन लिया है। ऐसे तो तड़का पैन थोड़ा छोटा होता है तो उसमें जब कड़ी पत्ता डालते हैं ना, बहुत ज़्यादा चटकने लगता है, तो इसीलिए मैंने खुला हुआ पैन लिया, इसमें काफ़ी अच्छे से तड़का बन जाएगा। तो मैंने सबसे पहले tablespoon two to three tablespoon oil ले लिया है और उसके बाद मैंने इसमें मस्टर्ड चीज़ डाले हैं। आप मोटी या पतली दोनों डाल सकते हो। उसके बाद हींग डाली है, हरी मिर्च डाली है दो से तीन हरी मिर्च और काफ़ी सारे कड़ी पत्ते। और इसे अच्छे से मिला लेना है। जब आपको लगे कि ये तड़का तैयार हो गया है तो आप गैस ऑफ़ कर दीजिएगा। गैस ऑफ़ करने के बाद आपको कश्मीरी लाल मिर्च हो, लाल मिर्च हो, मैंने कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ की है क्योंकि हमारे तीखा थोड़ा कम खाते हैं और ऑलरेडी मैंने लाल हरी मिर्च भी डाली है इतनी सारी। तो मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाली है गैस ऑफ़ करने के बाद और इसमें मैंने तिल डाला है, सफ़ेद वाला तिल। इतना अच्छा टेस्ट आएगा आपको इसमें तिल डालोगे आप तो। सबको काफ़ी पसंद आया घर में और बहुत ही जल्दी ओवर हो गया। फिर से मैं बनाऊँगी नेक्स्ट टाइम बेसन का ढोकला। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो, अच्छी लगी हो तो आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। और अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हो। जल्दी मिलेंगे फिर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। और आप भी ट्राई कीजिएगा, खाइएगा और खिलाइएगा घर में सबको।